जैश्री राध्धे, पुझेश्री सत्गुर्दे भगवान के चर्णों में प्रणाम आईए आज हम करते हैं गीता भवन नमबर एक के श्रिमन नारायन भगवान के दर्शन जो गीता भवन नमबर एक के हॉल है जो उपर है उसके भीतर विराजमान है ये जो विश्रु भगवान है जब पुझेश्री सेड़ जी सत्संग करवाते थे साथ नमबर गीता भवन में तो वहाँ पर जब गर्मी में सेड़ जी को पसीना आता था तो इन विश्रु भगवान को यहाँ पर पसीना आ जाता था तो करते हैं उन विश्णो भगवान के दर्शन आईए अब हम आगे करेंगे पुझे श्री स्वामी रामसुदाज जी महराज गीता भौन नमबर तीन में विराजते थे और वहीं पर जिस इस्थान पर बैठ कर सत्संग करवाते थे उस इस्थान के अब हम दर्शन करेंगे चलिए करते हैं दर्शन राम्दाम्दाम्दाम्दाम्दाम्दाम्दाम्दाम्दाम्दाम्दाम्दाम्दाम्दाम्दाम्दाम्दाम्दाम्दाम्दाम्दाम्दाम्दाम्दाम्दाम्दाम्दाम्दाम्दाम्दाम्दाम्दाम्दाम्दाम्दाम्दाम्दाम्दाम्दाम्दाम्दाम्दाम्दाम् रम्राम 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 रम्रा रप्राम्टाम्टाम्टाम्टाम्टाम्टाम्टाम्टाम्टाम्टाम्टाम्टाम्टाम्टाम्टाम्टाम्टाम्टाम्टाम्टाम्टाम्टाम्टाम्टाम्टाम्टाम्टाम्टाम्टाम्टाम्टाम्टाम्टाम्टाम्टाम्टाम्टाम्टाम्टाम्टाम्टाम्टाम्टाम आये जब अब हम चलते है पुझे श्री सेड़ जैद्याल ग्युनका जी गीता भवन नमबर साथ पर बैठ कर वरक्षों की सघन छाया में बैठ कर सत्संग करवाया करते थे पुझे स्वामी राम सुगदाज जी महराज और भी अनेक संत यहां बैठ कर सत्संग सुनते थे और कराते भी थे इसके बाद हम करेंगे पुझे श्री सेड़ जैद्याल ग्युनका जी की कुटिया के दर्शन जहां बैठ करके वे ध्यान करते थे किनी कारणों से किवल भार से ही दर्शन करा पाऊंगा भीतर जाने की आग्या नहीं है अर्शन करते थे अर्शन करते दो जाद है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल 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 झाल